जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम Army का practice set paper डिस्कस करेंगे। टॉप 50 प्रश्नों का ये practice set paper आपका होगा, जिसमें सामान्य ज्ञान के 15 प्रश्न, सामान्य विज्ञान के 15 प्रश्न, गणित के 15 और रीजनिंग के 5 प्रश्न हम डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चन आपके Army पैटर्न पर आधारित रहेंगे, उस लेवल के आपके प्रश्न रहेंगे। याद रखें practice set नंबर 11 है, जिसमें आपके लिए प्रश्नों की संख्या 50 रहेगी और टारगेट जो आपके लिए रहेगा 45 क्वेश्चन आपका टारगेट रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। उससे पहले बता, बता दूं आपको प्रश्नों की संख्या 50 रहेगी, टारगेट आपके लिए 45 रहेगा और practice set नंबर या paper नंबर 11 है ये आपका। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। जीके का सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज दिया गया था। 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को भारत के प्रथम थे, इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया, दिया गया था और साथ में एशिया के भी पहले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्हें 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किसके लिए दिया गया था? गोरा के लिए, गीतांजलि के लिए, the home and the world के लिए या फिर गुलाबाली। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो आप सभी का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, गीतांजलि के लिए जो है रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में क्या दिया गया था? नोबेल प्राइज दिया गया था। यहां से याद रखें एशिया के भी पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल प्राइज दिया गया था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, असहयोग आंदोलन किस वर्ष में महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था? असहयोग आंदोलन जो है महात्मा गांधी द्वारा जो है कब शुरू किया गया था? Non cooperation movement was started by Mahatma Gandhi 1919, 1920, 1922 या 1940। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी ने सही बताया है। 1920 में जो है महात्मा गांधी द्वारा क्या चलाया गया था? असहयोग आंदोलन या फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 है, शांति के समय दिए जाने वाला सबसे बड़ा शौर्य पुरस्कार कौन सा है? यहां पर आपका जो सबसे बड़ा शौर्य पुरस्कार पूछा हुआ है भारत से रिलेटेड पूछा हुआ है, परमवीर चक्र, अशोक चक्र, पद्म विभूषण या फिर भारत रत्न। ये क्वेश्चन थोड़ा सा नोट कर लिए, क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया था? गैर नागरिक, मेरे ख्याल से कुछ इस तरह से, गैर नागरिक शौर्य पुरस्कार कौन सा दिया जाता था? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, अशोक चक्र जो है ये शौर्य चक्र दिया जाता है। ठीक है, शौर्य के पुरस्कार में दिया जाता है, पर ये शांति के लिए दिया जाता है और वीरता के लिए दिया जाता है आपका परमवीर चक्र दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? Nashik is located on the bank of which river? Narmada, इनमें से कोई नहीं, कृष्णा या फिर गोदावरी। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दे। इंग्लिश वाले स्टूडेंट जरूर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब आपको मैक्सिमम मॉडल टेस्ट और ओरिजिनल क्वेश्चन paper जो है हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिलेंगे। और आपका सही आंसर आया सभी का, इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, नासिक जो है गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर पांच है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना डैश में हुई थी। इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Indian National Congress was established in 1884, 1885, 1890 या फिर 1895। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो सभी दोस्तों का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना करी थी और डब्ल्यू सी बनर्जी थे पहले अध्यक्ष बने थे। सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछ लेता हूं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आंसर मुझे चाहिए जल्दी से कमेंट में। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेज़न कहां से निकलती है? जो अमेज़न नदी है ये कहां से निकलती है? याद रखें क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, सबसे बड़ी नदी कौन सी है? नील और अमेज़न में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। सबसे लंबी पूछी जाए तो नील रहेगा, सबसे बड़ी पूछी जाए तो अमेज़न आपकी सही आंसर रहेगा। दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका या फिर यूरोप। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर ए सही कर लें, मैक्सिमम सब स्टूडेंट ने सही बताया है। दक्षिण अमेरिका यानी साउथ अमेरिका से जो है दुनिया की सबसे बड़ी नदी अमेज़न का क्या होता है, निकलती है। क्वेश्चन नंबर सात है, कौन सी अनुसूची भारत की आधारिक भाषाओं से संबंधित है? जो आधारिक भाषा है इनकी बारे में कौन सी अनुसूची में बताया गया है? प्रमुख रूप से आपकी ये 22 भाषाएं हैं, इनके बारे में कौन सी अनुसूची में बताया गया है? सातवीं, आठवीं, नौवीं या फिर पहली अनुसूची में। जल्दी से दोस्तों सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सभी स्टूडेंट का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, आठवीं अनुसूची में जो है भारत की 22 भाषाओं के बारे में वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, विश्व की या विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? Which is the largest island in the world? सबसे बड़ा द्वीप, यहां पर थोड़ा सा सही कर लें, सबसे बड़ा महाद्वीप यहां पर होगा, ठीक है। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या फिर यूरोप? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप जो है ऑप्शन नंबर ए एशिया महाद्वीप जो है सबसे बड़ा महाद्वीप है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय थल सेना में कितनी कमान है? How much command in there in the Indian army? भारतीय थल सेना में कितनी कमांड है? पांच, छह, सात या फिर आठ? जल्दी से दोस्तों सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही कर लें, भारतीय थल सेना में वर्तमान में सात कमांडे हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? Where is Jim Corbett National Park located? Uttar Pradesh, Uttarakhand, Himachal Pradesh या फिर जम्मू कश्मीर। और शॉर्ट में आपको इंग्लिश में दिया हुआ है तो मैक्सिमम स्टूडेंट समझ सकते हैं। यूके से आपका उत्तराखंड का होता है, यूपी से आपका उत्तर प्रदेश होगा, एचपी से हमारा हिमाचल प्रदेश रहेगा और जेके से आपका जम्मू कश्मीर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी, अब बात करें ऑप्शन नंबर बी इसका सही कर लें, उत्तराखंड से जो है या फिर कह सकते हैं जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है आपका उत्तराखंड में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? William Bentinck, Sir Charles Metcalfe, Dalhousie या इनमें से कोई नहीं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर रहेगा, सर चार्ल्स मेटकॉफ जो है ये भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता कहा जाता है। याद या क्वेश्चन को नोट कर लें, चार्ल्स मेटकॉफ को जो है भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर जनरल कौन थी या फिर गवर्नर कौन थी? Who was the first women governor of independent India? Bharat की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? प्रतिभा पाटिल, इंदिरा गांधी, सरोजिनी नायडू, विजय लक्ष्मी पंडित। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही रहेगा। मैक्सिमम स्टूडेंट ने सही आंसर बताया है। सरोजिनी नायडू जो है ये स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर या फिर राज्यपाल थी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, द गाइड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Who was the author of the book the guide? Aurobindo Ghosh, Sardar Patel, R K Narayan या फिर तुलसी दास। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है।
ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा। मैक्सिमम स्टूडेंट ने सही आंसर बताया है। आर के नारायण द्वारा जो है मालगुडी डेज और द गाइड नामक पुस्तक लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस प्रधानमंत्री ने क्रिप्स मिशन को भारत भेजा था? क्वेश्चन आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। किस प्रधानमंत्री ने जो है, या फिर पूछ लेता है किस इंग्लैंड या फिर अंग्रेजों के प्रधानमंत्री ने जो है भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था। ऑप्शन है William Bentinck, Charles Metcalfe, Winston Churchill या फिर नेविले चेवलर्न। ठीक है, अजीब सा नाम है, अब आप देख सकते हो ऑप्शन में भी। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही कर ले, विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल द्वारा जो है आपका भारत में क्रिप्स मिशन भेजा गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पानीपत का पहला युद्ध किनके मध्य हुआ था? जो पानीपत की बैटल हुई थी, first battle of Panipat take place, Babur और राणा सांगा, अकबर और इब्राहिम लोदी, बाबर और इब्राहिम लोदी या फिर बाबर और मेदिनी रॉय। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, सही आंसर आपका आ चुका है। इसका सही आंसर रहेगा जो पानीपत का पहला युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके साइंस का पहला क्वेश्चन है, मलेरिया इनमें से किसके कारण होता है? Malaria is is by which of the following virus, bacteria, protozoa या फिर फंगी। तो आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट जो हिंदी वाले हैं। वायरस आपको पता है विषाणु कहा जाते हैं, बैक्टीरिया आपको पता है किसे कहा जाता है। तो जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। जो मलेरिया आपका होता है किसके द्वारा होता है? प्रोटोजोआ द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सिस्मोलॉजी संबंधित है। जो सिस्मोलॉजी है ये किसका अध्ययन होता है? जंतुओं का, अंतरिक्ष से, मछलियों का या फिर भूकंप से। याद रखें जिस भी जब भी आपको सिस्मो पूछा जाएगा तो किससे संबंधित रहेगा? भूकंप से आपका संबंधित रहेगा। तो ऑप्शन नंबर डी मैक्सिमम सही आपने बताया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह थोड़ा सा कंफ्यूजन कर सकता है। कार्य, बल और विस्थापन डैश संबंधित होते हैं। जो आपके वर्क फोर्स और डिस्प्लेसमेंट होते हैं ये किससे संबंधित आपके रहते हैं? जल्दी से बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा, W equal to force multiply S आपका रहेगा। विस्थापन को S इंग्लिश में डिनोट करते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हीरे का अपवर्तनांक होता है। हीरे का अपवर्तनांक कितना होता है? One point seven seven, two point four two, three point four four या फिर पॉइंट टू जीरो। जल्दी से बताइए हीरे का अपवर्तनांक कितना होता है।
ऑप्शन नंबर बी इसका सही रहेगा। मैक्सिमम स्टूडेंट ने सही आंसर बताया है। दो पॉइंट बतालीस जो होता है हीरे का अपवर्तनांक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस आ और ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। याद रखें दो हज़ार बीस में ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है। दो या दो से अधिक धातुओं के मिश्रण को कहा जाता है। A mixture of two और more metal is called it. दो यानी दो से अधिक या फिर दो या दो से अधिक मिश्र धातुओं को क्या कहा जाता है? अमलगम, मिश्र धातु, क्षार धातु या फिर नोबल तत्व। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर पी सही बताया आपने, मिश्र धातु या फिर अलॉय कहा जाता है। यानी जब भी आप दो धातुओं को मिलाएंगे या फिर दो से अधिक धातुओं को मिलाएंगे उसे अलॉय या फिर मिश्र धातु कहा जाता है। और तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कौन सी गैस का प्रयोग सोडा को तैयार करने के लिए किया जाता है? Which gas is used to prepare soda, यानी सोडा वाटर को तैयार करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है carbon monoxide, oxygen, nitrogen, carbon dioxide. जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। बहुत अच्छे, आप सभी का सही आंसर आ चुका है option number D, carbon dioxide. Carbon dioxide जो होता है इसे प्रयोग किया जाता है सोडा वाटर या फिर जो कोल्ड ड्रिंक होती है उनमें किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कौन एक सदिश राशि है? इनमें से कौन सी जो है एक सदिश राशि है? ऑप्शन है गति यानी स्पीड, बल्ली द फोर्स और त्वरण यानी, अब त्वरण मुझे नहीं पता है इंग्लिश में सही है या नहीं है, और या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से दोस्तों सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो सभी स्टूडेंट का सही आंसर आया है ऑप्शन नंबर ए, गति यानी स्पीड जो होती है एक सदिश राशि होती है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, परमाणु रिएक्टर के लिए ईंधन का स्रोत क्या है? Which of the source of fuel for a nuclear reactor, यानी जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है इसके लिए फ्यूल का जो सोर्स या फिर फ्यूल का कार्य कौन करता है? यूरेनियम, आयरन, कार्बन या फिर कैल्शियम। जल्दी से बताइए परमाणु रिएक्टर के लिए ईंधन का स्रोत या फिर ईंधन का कार्य कौन करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सभी स्टूडेंट का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर ए, जो यूरेनियम होता है ये परमाणु रिएक्टर के लिए ईंधन का कार्य करता है या फिर सोर्स ऑफ फ्यूल होता है यूरेनियम। क्वेश्चन नंबर 24 है, जीव की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। जीव जो होते हैं, ठीक है, हमारे, हम जैसे जीव हैं उनकी रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या होती है? न्यूट्रॉन, ऊतक यानी टिश्यू, कोशिका यानी सेल, या फिर अंग यानी कोई पार्ट, ठीक है, अंग यानी आप पार्ट भी मान सकते हो किसी भी शरीर का कोई पार्ट। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी सभी ने सही बताया है, जो कोशिका यानी जो सेल होते हैं ये जीव की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 25 है, मानव शरीर में रक्त किस अंग में शुद्ध होता है? मानव शरीर में रक्त जो होता है वो कहां पर शुद्ध होता है? Which organ is the blood purify in the human body? गुर्दे, किडनी, फेफड़े, लंग्स, जिगर यानी लीवर, दिल यानी हार्ट। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। आप क्वेश्चन को मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मान लो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बहुत अच्छे। ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने बताया है उनका सही है। जो गुर्दे होते हैं ये हमारे शरीर का को क्या करते हैं, शरीर में जो रक्त होता है उसे शुद्ध करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, किन गैसों की उपस्थिति के कारण अम्ल वर्षा या एसिड रेन होती है? जो एसिड रेन होती है ये किन गैसों या माफ करें किन अम्लों या फिर किन गैसों के कारण होती है? ऑप्शन आपके प्रकार से हैं, जल्दी से बताइए। H N two S O two, N O two S O two, O two S O two, N O two S O three. जल्दी से बताओ सही आंसर क्या रहेगा। तो सभी ने सही आंसर बताया option number B N O two S O two जो होती है ये क्या होती है, अम्ल वर्षा का कारण होती है। क्वेश्चन नंबर 27 है, ब्लड कैंसर का वैज्ञानिक नाम क्या है? What is the scientific name of blood cancer? Blood cancer का रासायनिक या फिर कह सकते हैं वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसीरिया, ल्यूकेमिया, एनीमिया या इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन को नोट कर लें, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी जो भी बता रहे हैं, ल्यूकेमिया जो होता है, ठीक है, ल्यूकेमिया जो होता है ये ब्लड कैंसर को भी कहा जाता है, ठीक है, ल्यूकेमिया जो है इसे ब्लड कैंसर भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 28 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्राथमिक क्रम होते हैं, which is the primary number. तो प्राइमरी नंबर आपको बताने हैं कौन कौन से आपके होते हैं, लाल, नीला, हरा, सफेद, नीला, पीला, लाल, नीला, पीला या फिर काला, नीला, पीला।
तो सही आंसर क्या रहेगा? आर बी जी। ठीक है, याद रख लें, लाल, नीला, हरा, आर वी और जी, ये जो होते हैं आपके प्राथमिक रंग होते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, क्षय रोग किसके कारण होता है? जो टीबी होता है, ट्यूबरक्लोसिस जिसे टीबी कहते हैं, तपेदिया कहते हैं, क्षय रोग कहते हैं, और भी बहुत कुछ कहते हैं, ये किसके कारण होता है? वायरस के कारण, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो सभी का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, बैक्टीरिया के कारण जो है आपका टीबी होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने करी थी? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने करी थी? Who first discovered the electron? Chadwick, J J Thomson, Goldstein या फिर मैडम क्यूरी। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो यहां भी सभी का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, जो आपके जे जे थॉम्सन ने है, इन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज करी थी। आपके लिए क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइए, मैडम क्यूरी ने किसकी खोज करी थी? जल्दी से कमेंट करके बताइए, मैडम क्यूरी ने किसकी खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर इकतीस आपका मैथ का सबसे पहला क्वेश्चन है, और ये बता दूं मैथ की वीडियो स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपको मैथ आता होगा तो आपको सिर्फ मॉक टेस्ट लगाना है या फिर टेस्ट आपका लगाना है। अगर नहीं आता तो ध्यान से वीडियो को देखें, वीडियो को छोड़ के जाओगे तो आपकी सिलेक्शन जो है मैक्सिमम कम हो जाती है। अंडर थ्री इसका आपको क्या बताना है, ठीक है, इसका आपको जो है निकालना है किस तरह से होगा, तो बारह, ग्यारह, तेरह या फिर चौदह आएगा। तो मैक्सिमम स्टूडेंट ने ये आंसर निकाल लिया होगा, इसका आंसर आएगा ग्यारह। ग्यारह का जो क्यूब होता है वो, ठीक है, ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह इकतीस होता है। तो इसके लिए कुछ आपको करना नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कक्षा में साठ प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए यानी पास हो गए, यदि छह सौ विद्यार्थी फेल हुए तो उत्तीर्ण हुए विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? यानी कोई कक्षा है उसमें सौ प्रतिशत विद्यार्थी थे, उसमें से साठ प्रतिशत विद्यार्थी जो थे वो पास हो गए, बचे कितने, चालीस विद्यार्थी जो है वो फेल हो गए। फेल कितने हो गए, चालीस प्रतिशत हो गए। अब चालीस प्रतिशत है किसके बराबर है, आपके छह सौ के बराबर है। यहां से निकाल लो, ठीक है, यहां से सौ प्रतिशत यानी टोटल स्टूडेंट निकाल सकते हो, यहाँ बट चालीस जो है दूसरी साइड चले जाएगा, ये आपका बटा में आ जाएगा, और गुणा सौ कर दोगे तो टोटल स्टूडेंट आपके निकल जाएंगे। जीरो से जीरो कट जाएगा आपका, यहाँ से दो कट जाएगा, तीस आ जाएगा, तीस से दो से कटेगा, ये कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। तो पंद्रह गुणा सौ करोगे तो कितना हो गया, पंद्रह सौ आपका हो गया। यानी पंद्रह सौ स्टूडेंट थे टोटल क्लास में, जिसमें से कितने फेल हुए, छह सौ फेल हुए। तो पंद्रह में से छह सौ निकाल दो, बचे कितने, नौ सौ। नौ सौ स्टूडेंट जो है वो पास हुए थे, और नौ सौ स्टूडेंट कितने के बराबर थे, साठ परसेंट के बराबर थे। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, यहाँ क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। थ्री ब्रैकेट शुरू, चार एक्स माइनस टू, यहाँ पर आपका सिक्स एक्स माइनस एट है बराबर है two, three x minus one minus four, two x minus five. तो एक्स की वैल्यू आपको पुट करनी है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। सबसे पहले जो है इस साइड को सिंप्लीफाई करो, थ्री एक्स, ठीक है, ध्यान से लिख लेता हूँ इसे में, six x four minus two minus six और एट, ठीक है, ये ब्रैकेट में है, इसे सिंप्लीफाई करो, ये कितना हो जाएगा बारह एक्स माइनस छः, ठीक है, माइनस छः यहाँ दो मल्टीप्लाई में आएगा, यहाँ ब्रैकेट खोलोगे तो छः एक्स ऐसे रहेगा और जो आपका आठ है ये प्लस में हो जाएगा, क्योंकि ये मल्टीप्लाई होगा तो आठ प्लस में हो जाएगा। अब इसे सिंप्लीफाई कर लो तो इसे इसमें माइनस कर दो तो बारह आपके छः में माइनस हो जाएंगे तो छः एक्स बच जाएगा और आपके जो है आठ जो है, ठीक है, ये आठ जो है आपके दूसरी साइड किस तरह से हो गए, ठीक है। अब इसे सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई करो तो कितने हो जाएंगे, यहाँ से आपके आठ में से छः माइनस हो जाएंगे तो कितने आ जाएंगे, यहाँ आपका प्लस के दो आ जाएंगे, ठीक है, प्लस के दो हो गए, हाँ प्लस के दो हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ प्लस के दो हो जाएंगे तो यहाँ आपका कितना आ गया, यहाँ आपके पास आ गया six s plus plus two, ठीक है, सिक्स एक्स प्लस टू। अब इसे सिंप्लीफाई करो तो इसे सिंप्लीफाई करोगे तो छः x minus two x plus eight x minus twenty, पाँचों के बीस हो जाएगा, ठीक है, बीस हो जाए। अब इसे सिंप्लीफाई करो तो इसमें माइनस हो जाएंगे तो यहाँ आपका माइनस में टू एक्स टू आ जाएगा, माइनस के टू आ जाएंगे, प्लस अठारह हो जाएंगे, ठीक है, प्लस अठारह, यहाँ बीस था, बीस में से दो गए अठारह हो गए, ठीक है। यहाँ पर आपको दोनों वैल्यू आ गई, यहाँ क्या गया, यहाँ आपका था six s minus two equal to minus two plus अट्ठारह, ठीक है, ये भी एक्स का था, ये था। अब इन्हें अट्टा बट्टा कर दो, यानी दूसरी साइड ले जाओ तो ये आपकी क्या हो जाएंगे, ये आपके six x plus two x और यहाँ जो है, माफ़ करिए, यहाँ पर जो प्लस है यहाँ, ठीक है, माइनस, यहाँ पर माइनस था, ये आपका प्लस का हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस का है, यहाँ पर ये आपका ये प्लस का था, दूसरी साइड चला जाएगा और ये कितने में चला जाएगा, माइनस में आपका चला जाएगा। खुद करना है, ठीक है, यहाँ पर आपको थोड़ा समझाने में प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से आपका कितना आ गया, यहाँ आपका सोलह आ गया, यहाँ से जो है आपका छः एक्स प्लस टू एक्स कितना हो जाएगा, आठ एक्स हो जाएगा और आठ एक्स, ठीक है, क्या आ गया, आठ एक्स इक्वल टू सोलह एक्स, यानी सोलह बटा आठ यानी दो से कट गया, कितना आ गया एक्स हमारे पास, कितना आ गया एक्स हमारे पास दो आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह चौबीस सोलह, इनका एलसीएम ज्ञात करना। ये क्वेश्चन आपको होमवर्क रहेगा, थोड़ा सा ध्यान से करें।
ये आपके क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, आपको बताना इसका सही आंसर क्या आएगा। बहत्तर आएगा, एक सौ चौतालीस आएगा, अड़तालीस आएगा या फिर छियानवे आएगा। जल्दी से कमेंट करके बताएं। और वीडियो का अभी तक आपने लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल है, आपको वर्गमूल ज्ञात करना है, अंडर रूट दिया हुआ जीरो पॉइंट जीरो नाइन का, तो अंडर रूट जीरो पॉइंट जीरो का इसे सिंप्लीफाई कर लो नौ हो जाएगा, बटा नीचे सौ हो जाएगा, इसे सिंप्लीफाई कर लो तो तीन बटा दस आ जाएगा, और तीन बटा दस को सिंप्लीफाई कर दो तो कितना जाता है, पॉइंट थ्री आपका हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि एक सौ अस्सी रुपये को ए बी सी में क्रमशः दो अनुपात तीन अनुपात पाँच में अनुपात में बांटा जाए तो सी का हिस्सा ए के हिस्से से कितना अधिक होगा। यहाँ पर अनुपात क्या है, ए और सी का दो और पाँच है। हमें पता है सी को अधिक अनुपात मिल रहा है, ठीक है, यानी अधिक मिलेगा, अधिक मिलेगा, दोनों का टोटल अनुपात निकाल लो, या उससे पहले जो है आप ए बी और सी इन तीनों का अनुपात कितना है, तीन पाँच सात, इन टोटल इन तीनों का टोटल योग कितना है, एक सौ अस्सी है। अब तीनों का योग बोला हुआ तो अनुपातों को प्लस कर लो, कितना हो जाएगा, अनुपात हो जाएगा दस। अब दस अनुपात जो है ये किसके बराबर है, एक सौ अस्सी के बराबर है। एक अनुपात निकाल लो तो दस आपका बटा में चल जाएगा। एक अनुपात की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक अनुपात की वैल्यू आ जाएगी अट्ठारह। तो एक अनुपात की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, एक अनुपात की वैल्यू अठारह आ गई। और एक और सी का कितना है, ए का दो अनुपात है और सी का आपका पांच अनुपात है। तो मल्टीप्लाई करो कितना होता है, यहाँ आपका कितना हो जाएगा छत्तीस, ठीक है, यहाँ आपका छत्तीस हो जाएगा। और पाँच से अठारह को मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, नब्बे आपका हो जाएगा। यानी बड़ा आपको पता है सी है, तो सी से हिस्सा ज्ञात करना है, ए से कंपेयर करना है कितना अधिक है, तो माइनस कर दो छत्तीस नब्बे में कितना आ जाएगा फिफ्टी फोर, ठीक है, चौवंजा आपके आ जाएंगे। तो सही आंसर क्या आएगा, फिफ्टी फोर आपका आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी सिंपल है, एक से लेकर सौ तक की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। एवरेज पूछी हुई है एक से लेकर सौ तक की। इसके लिए फॉर्मूला लगेगा एन इंटू, माफ करें, n plus one upon two, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला क्या, एन आपका क्या आएगा, एन यहाँ पर सौ आएगा, तो सौ प्लस एक बटा दो प्लस कर लो, माफ करें विषम संख्या बोला हुआ है तो विषम संख्या सौ जो है आपकी विषम संख्या नहीं होती, तो सौ से पिछले पीछे करो तो 99 आपकी होती है, 99 एक विषम संख्या होती है, तो n आपका क्या आएगा, 99 आपका आएगा। 99 प्लस वन कितना हो जाता है, सौ हो जाता है, और सौ बटा दो करना है तो कितना हो जाएगा, पचास आपका सही आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठतीस आपके सामने है, ए अनुपात बी अनुपात सी का अनुपात जो है क्रमशः कितना है, छः पाँच सात है। यदि ए और सी का कुल योग नब्बे है तो बी का ज्ञात कीजिए। आपको यहां पर बोला हुआ है इन दोनों का अनुपात दिया हुआ है आपको, ए और सी का, ठीक है, ए और सी का कितना है अनुपात कितना दिया हुआ है, छह और सात, ठीक है, छह और सात दिया हुआ है, और इन दोनों का योग कितना है, तीन सौ नब्बे है। तीनों दोनों का योग दो सौ तीन सौ नब्बे है और दोनों का टोटल, माफ करें, दोनों का अनुपातों का योग कितना हो जाएगा, छः छः बारह एक तेरह। तो तीनों दोनों का जो आपका टोटल योग है अनुपातों का तेरह है, तो यहां से एक अनुपात जो कि तेरह है, माफ करें, ये तेरह किसके बराबर है, तीन सौ नब्बे के बराबर है। यहां से एक अनुपात की वैल्यू निकाल लो तो तीन तेरह आपका बटा में चल जाएगा और तेरह तीन आपके उनतालीस होते हैं, तेरह तीन उनतालीस होते हैं, यानी तीन कट गया और जीरो आपका कैरी करके आ गया। तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी होगी, एक अनुपात की वैल्यू हमारे पास तीस आ गई और बी हमसे पूछा हुआ, बी का अनुपात कितना था, पांच था, तो पांच मल्टीप्लाई तीन कर दो, पांच तीन पंद्रह और जीरो कैरी, यानी एक सौ पचास होगा ये बी के हिस्से में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु का क्रय मूल्य एक सौ पचास है, यदि इसे बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाए तो वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ आपको नहीं करना, सब कुछ दिया हुआ है। विक्रय मूल्य का फार्मूला आपका होता है, क्या होता है, क्रय मूल्य गुणा सौ प्लस माइनस लाभ और हानि। क्रय मूल्य कितना है, एक सौ पचास है, लाभ हो रहा है तो एक सौ, नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आपका सौ आ जाएगा और यहाँ पर एक सौ बीस हो जाएगा। जीरो से जीरो कट जाएगी, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगी, पंद्रह मल्टीप्लाई बारह तो करोगे जीरो आएगा, एक अंशला तीन आ जाएगा, ठीक है, फिर करोगे पाँच और एक आ जाएगा, कितना एक सौ अस्सी आपका आ जाएगा। तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक दर वार्षिक ब्याज की दर से पाँच साल का साधारण ब्याज चौंसठ रुपये हो जाता है? तो आपको धनराशि बतानी है किस धनराशि पर, ठीक है, किस धनराशि पर जो है चार प्रतिशत वार्षिक दर से दो पाँच साल का ब्याज जो है चौंसठ रुपये हो जाता है। आपको क्या दिया हुआ है, चौंसठ ब्याज दिया हुआ है, क्या है, चौंसठ ब्याज है, चार प्रतिशत पाँच साल भी आपको ज्ञात करना है। सौ यहाँ दिया हुआ है, सौ दूसरी साइड ले जाओ तो सौ यहाँ आ गया, चार और पाँच नीचे आ गया। अब पाँच से काट दो, बीस कट जाएगा, ठीक है, बीस से आ गया। फिर आपका ऊपर कितना आ रहा है, ऊपर बीस आ रहा है, यहाँ नीचे चार है, तो पाँच चौके बीस होते हैं, पाँच से कट जाएगा, यहाँ कितने आ जाएंगे, ठीक है, पाँच चौके बीस, यहाँ पर कट गया, बचा क्या हमारे पास, पाँच और चौंसठ, पाँच और चौंसठ मल्टीप्लाई करो तो पाँच चौके बीस, दो पाँच के तीस, तीस दो प्लस कितने हो जाएंगे बत्तीस आपके, तो कितना हो जाएगा तीन सौ बीस आपके पास सही आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस से जल्दी से करते हैं।
चौबीस आदमी एक काम को बारह दिन में करते हैं तो छत्तीस आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे? कितना है? बारह आदमी कितने दिन में? बारह दिन में, बारह आदमी, माफ करें, चौबीस आदमी बारह दिन में और छत्तीस कितने में करेंगे? तो छत्तीस आपका नीचे आ जाएगा, बारह से कट जाएगा, बारह चौके छत्तीस, माफ करें बारह तीन छत्तीस, तीन से कट जाएगा तो आपका आठ आ जाएगा, तो आठ आपके पास क्या आ गया, सही आंसर गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मोटरसाइकिल या मो, मोटरसाइकिल की चाल छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है, इसकी चाल मीटर पर सेकंड में क्या होगी? छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है, मीटर पर सेकंड में क्या हो जाएगा? छत्तीस मीटर पर सेकंड में हो जाएगा, पाँच बटा आठ जो है इसका गुणा हो जाएगा, आठ से कट जाएगा, अठारह से आपका छत्तीस कट जाएगा, दो से तो दो मल्टीप्लाई कितने करोगे, पाँच करोगे, पाँच दूने कितने हो जाते हैं, दस आपके हो जाते हैं, तो दस मीटर पर सेकंड इसका सही आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, अर्ध गोले का कुल क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? अर्ध गोले का कुल क्षेत्रफल कितना होता है? ठीक है, जल्दी से बताइए, कुल क्षेत्रफल, अर्ध गोले का कुल क्षेत्रफल कितना होता है, जल्दी से बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? टू, माफ करें, इसका होता है three pi r square, three pi r square इसका सही आंसर होता है। लास्ट क्वेश्चन है, माफ करें, क्वेश्चन नंबर चौतालीस है, रीना के पिता की आयु पुत्र की आयु से चार गुना है। ऐसे थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग होगी, यहाँ पर क्वेश्चन है, रीना के पिता की आयु रीना से चार गुना है, पांच वर्ष पहले उसके पिता की आयु उसकी आयु से नौ गुना थी, तो वर्तमान में पिता की आयु क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी निकाल सकते हो। क्या बोल रहा है, पांच वर्ष पहले से उससे पहले वो बोल रहा था चार गुना है, किसकी आयु है? ये पिता की है और ये रीना की है, ठीक है। पिता की कितनी ही थी, चार गुना है, ठीक है, कितनी है, चार गुना, तो चार एक्स मान लिया। पांच वर्ष पहले, तो यहाँ हम एक्स मान लेते हैं, तो पांच वर्ष पहले इसमें प्लस पांच हो जाएंगे और इसमें भी प्लस, माफ करें पांच वर्ष पहले और लाए तो माइनस होंगे, ठीक है, माइनस पांच हो जाएंगे इसकी आयु में से, पिता की आयु में माइनस पांच हो जाएंगे। कितनी हो जा रही है, नौ गुना हो रही है, तो पिता की आयु कहाँ, ये नौ गुना कहाँ जुड़ेगी, ये रीना की आयु में जुड़ जाएगी। तो यहाँ आपका ये आ गया। अब इस सिंप्लीफाई कर लो, ये इसके बराबर है, यहाँ आ जाएगा नौ एक्स माइनस पैंतालीस, यहाँ चार एक्स माइनस पाँच, पैंतालीस, यहाँ दूसरी साइड जो पाँच को, तो ये माइनस में चले जाएंगे, कितना हो जाएगा चालीस हो जाएंगे। और दूसरी साइड आपकी चार है, इसे भी आप दूसरी साइड लेके जाओगे तो माइनस में चले जाएंगे, तो कितना आ जाएगा पाँच एक्स आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो चालीस बराबर है पाँच एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी चालीस बटा पाँच, पाँच से आपका चालीस कट जाएगा कितने से, आठ से, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आठ आ गई और पिता की कितनी गुनी थी, ठीक है, चार गुनी थी, तो चार गुना पाँच, ठीक है, चार गुना पाँच कितनी होगी, करिए, पीछे मैंने गलत कर दिया, ठीक है, चालीस बटा कितना था पाँच, तो ये कट जाएगा, कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा, ठीक है, आठ से कट गया तो x आपके पास आठ आ गया, चार एक्स पिता की थी तो चार गुणा आठ, आठ चौके कितने हो गए बत्तीस आपकी हो गई, तो पिता की आयु कितनी होगी बत्तीस आपकी होगी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके पास टू इंटू ट्वेंटी प्लस बारह माइनस दस, इसे प्लस कर लो कितने हो जाएंगे बत्तीस आपकी होगी, दस में से बत्तीस में से दस माइनस करो कितने हो गए बाईस हो गए, और बाईस को मल्टीप्लाई दो से करो कितने हो जाएंगे चौतालीस आपके पास सही आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन बावन चौतालीस, जल्दी से बताओ इसमें क्या माइनस हो रहा है। पहले चार माइनस हो रहे हैं, फिर आठ माइनस हो रहे हैं, यानी दुगना हो रहा है। अब यहाँ कितने हो जाएंगे सोलह माइनस हो जाएंगे, तो चौतालीस में से सोलह माइनस करो तो कितने हो जाते हैं अट्ठाईस आपके हो जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, W B Y D A F किस तरह से रिलेटेड है। यहाँ से देखो डब्ल्यू और वाई प्लस वन, बाई और यानी इसमें से एक छोड़ रहा है, ठीक है, एक छोड़ रहा है और उससे अगला ले रहा है, इसमें भी एक छोड़ रहा है, ठीक है, बाई के बाद जेड छोड़ दिया फिर ए लिया, ठीक है, जेड छोड़ दिया ए लिया, इस तरह से आपका ये चल रहा है। यानी बी में सी छोड़ दिया डी लिया, डी में से आपका डी ई छोड़ दिया फिर एफ लिया, इस तरह से आएगा। यानी ए के बाद बी आएगा, बी को छोड़ दो तो सी आपका आ जाएगा, एक आ गया आपके पास। फिर आपका एफ है, एफ के बाद ठीक है, एफ के बाद जी छोड़ दो, डी के बाद एच आपका आएगा, तो सी और एच आपका हो जाएगा, यानी चंडीगढ़ आपका हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इनमें से आपको विषम चुनना है, नई दिल्ली, पेरिस, लंदन या फिर रंगून। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा, याद रखें नई दिल्ली, पेरिस, रंगून ये सभी राजधानी हैं देशों की, पर रंगून जो है ये म्यांमार की पुरानी राजधानी थी, ठीक है, म्यांमार की पुरानी राजधानी थी। अब आपको बताना है म्यांमार की वर्तमान राजधानी क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनचास है, चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में राम का स्थान दाएं से बीस में है तो बाएं से उसका स्थान क्या होगा। टोटल कितनी है चालीस विद्यार्थी हैं, बाएं से बात हो रही है, ठीक है, बाएं से बात हो रही है, यानी कहां से बात हो रही है आपके बाएं से, यानी यहां से शुरू हो रही है, ठीक है, आपके बाएं यानी मेरी राइट साइड से हो रही है, बीस में स्थान पर है। टोटल कितने हैं चालीस है, चालीस में से बीस निकाल दो कितना बचा बीस, और बीस में प्लस एक कर दो तो कितना हो जाएगा इक्कीस, तो इक्कीस आपका सही आंसर आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, सीता उत्तर की ओर छह किलोमीटर चलती है, बना लेता हूं जल्दी, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम, ठीक है, यहां से शुरू करती है, उत्तर की ओर छह किलोमीटर चलती है, चली वो, फिर बोलता है, फिर वो बाएं मुड़ती है, ठीक है, फिर वह अपने बाएं मुड़ती है और आठ किलोमीटर चलती है। बाएं और यानी लेफ्ट साइड यहाँ चली तो यहाँ कितनी आठ किलोमीटर चल रही। फिर बोलता है फिर वह बाएं मुड़ी, बाएं यानी नीचे मुड़ी और कितनी चली, छः किलोमीटर चली। यहाँ से फिर ये छः किलोमीटर चली तो ये आपकी छः किलोमीटर है, ये आठ किलोमीटर है। यहाँ यानी यानी दोनों की जो है ये सेम बराबर है, आठ छः छः किलोमीटर। तो बोलता है सीमा प्रारंभिक से कितनी दूरी पर है, यानी ये बीच का गैप आपका पूछा हुआ है, तो बीच का गैप कितना है आठ किलोमीटर का, तो आठ किलोमीटर इसका सही आंसर रहेगा। अब जल्दी से बताइए पचास में से आपके कितने सही थे। कुछ क्वेश्चन में थोड़ा सा मैंने गलत बता दिया था, इसके लिए माफ करें। बाकी वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है।